हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा नौवीं जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर सेवन कराऊंगी, जिसकी डेट थी मेरे पास 20 जुलाई 2020। तो आज हम इस वर्कशीट की रिवीजन करेंगे, वर्कशीट नंबर सेवन की, जिसका टॉपिक हमारे पास है बहुपद, जिसको इंग्लिश में हम पॉलिनोमियल्स बोलते हैं। ठीक है, तो आपका चैप्टर नंबर टू है ये बुक का, ठीक है ना। देखो यहाँ पर आपको एक ये दे रखा है, मीना और राजू दो जने दे रखे हैं। मीना राजू को क्या बोलती है, अगर मैंने पांच पेंसिल पंद्रह रुपए की खरीदी तो क्या तुम एक पेंसिल की कीमत बता सकते हो? तो मीना ने क्या किया, पांच पेंसिल खरीदी है पंद्रह रुपए की। अब वो राजू से पूछ रही है क्या एक पेंसिल की कीमत तुम बता सकते हो? तो राजू ने बोला शायद तीन रुपये या फिर साढ़े तीन रुपये। ठीक है, चलो यहाँ हम एक पेंसिल की कीमत को एक चिन्ह से दर्शाते हैं, जैसे x। अब मीना ने बोला चलो हम ऐसा करते हैं कि हम एक पेंसिल की कीमत को x मान लेते हैं। तो अब पांच पेंसिलों की कीमत होगी फाइव इंटू एक्स। सही बात है, जब एक पेंसिल की कीमत x है तो पांच पेंसिल की कितनी होगी, फाइव इंटू एक्स ही तो होगी। और ये किसके बराबर होगी, ये फिफ्टीन के बराबर होगी। क्यों? क्योंकि उसने तो पंद्रह ही रुपए दिए थे पांच पेंसिलों के, है ना। अब उसने यही बोला जिसे पंद्रह के बराबर होना चाहिए, तो फाइव इंटू एक्स में पांच को किस अंक से गुना करने पर पंद्रह मिलेगा? तो मीना पूछते हैं यहाँ पर मैं इस x की जगह क्या रखूं कि जब उसे पांच से गुना करूं तो पंद्रह मिल जाए। तो देखो फाइव की टेबल में फिफ्टीन आता कब है, थ्री पे। तो इसका मतलब आप यहाँ x की जगह थ्री रखोगे तभी तो उसे पंद्रह मिल पाएगा। तो इसका मतलब एक पेंसिल की कीमत जो आपने x मानी थी वो निकल गई तीन रुपये। तो राजू ने बोला तीन से, तो बिल्कुल सही बोला राजू ने भी। तो यानी फाइव इंटू एक्स में x की जगह तीन, इसका मतलब एक पेंसिल की कीमत आ गई तीन रुपये। अच्छा राजू, यदि पांच पेंसिलों की कीमत पचास रुपये होती तो? अब वो बोलती है मान लो पंद्रह रुपए की जगह पचास रुपये होती तो क्या करते, तो five into x is equals to fifty रख देते। तो अब x की जगह क्या रखें, क्या रखें कि जब उसे हम फाइव से मल्टीप्लाई करें तो फिफ्टी आ जाए, तो टेन ही तो रखेंगे। क्यों? क्योंकि फाइव की टेबल में फिफ्टी टेन पे आता है। तो इसका मतलब तब एक पेंसिल की कीमत कितनी हो जाएगी, दस हो जाएगी। ठीक है, तो आप देख रहे हो कि यहाँ पर कुछ चर और कुछ अचर, इनको मिला मिला के हम क्या बनाते हैं, बीज्य व्यंजक बना देते हैं। ठीक है, तो वो बन जाते हैं इनको मिला के, जैसे four x plus seven, three x minus y, four x square minus three x y इत्यादि। तो अब आपको समझ में आ गई कि ये बीज्य व्यंजक है क्या चीज़, कैसे बनाते हैं, चर और अचर इन दोनों को मिला के बनते हैं ये। ठीक है, अब यहाँ कह रहे हैं हमसे बीज्य व्यंजक में एक या एक से अधिक पद हो सकते हैं। ऐसा नहीं है वो हमेशा एक पद वाला हो, एक पद भी हो सकते हैं, दो भी, तीन भी, कितने भी पद हो सकते हैं। तो फोर एक्स प्लस फाइव ये दो पद है, कैसे, एक पद फोर एक्स है और एक पद फाइव है। उसी तरीके से seven x y minus five x, तो ये भी दो पद है, एक पद ये है और दूसरा पद ये है। याद रखिएगा ये माइनस के साथ वहां जाएगा। ठीक है, तो ये दो पद है।
ऐसे ही ये दो पद है, ठीक है। अब आगे आपसे कह रहे हैं एक या एक से अधिक पदों वाले बीजीय व्यंजक जिसके चरों की घातांक एक पूर्ण संख्या होती है उन्हें हम बहुपद कहते हैं। अब बात आती है बहुपद, तो जो चर और अचर से मिलकर हमारे व्यंजक बने हुए हैं वो सारे बहुपद होते हैं, लेकिन जो उनकी घातांक मतलब जो एक्सपोनेंट है जो हम ये पार लगाएंगे ये हमेशा पूर्ण संख्या होनी चाहिए। जैसे आप देख रहे हो x cube plus two x square plus four x minus two, तो यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर टू है और यहाँ कुछ नहीं है तो वन है, तो ये मेरे बहुपद हैं। क्यों? क्योंकि जो इसके घातांक है वो पूर्ण संख्या है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ एक्स वन बाय टू होता, एक्स की घातांक वन बाय टू, तो ये मेरे जो है वो बहुपद नहीं है। क्यों? क्योंकि इनकी पूर्ण ये जो घातांक है वो पूर्ण संख्या नहीं है, ठीक है। <coughs> सॉरी, अब आपसे कह रहे हैं क्या टू फोर और माइनस सेवन भी बहुपद है? बिल्कुल हाँ, ऐसे बहुपदों को आचार बहुपद कहते हैं, अचर बहुपद इनको हम बोलते हैं, ठीक है। फिर क्या जीरो भी बहुपद होता है? बिल्कुल होता है, उसको हम शून्यांक बहुपद कहते हैं। तो जीरो भी हमारा बहुपद है, टू फोर और माइनस सेवन ये भी हमारे बहुपद ही हैं, ठीक है। अब आपसे कह रहे हैं अब आप प्रयास कीजिए निम्नलिखित में से बहुपद पर गोला लगाइए। तो आपको जो जो बहुपद है गोला लगाना है, तो जिनके घातांक पूर्ण संख्या है बस वही बहुपद है, बाकी नहीं है। तो देखो यहाँ पहले में x की घातांक, तो अगर मैं इस रूट x को ये लिखूंगी ना वन बाय टू, तो ये तो पूर्ण संख्या नहीं है, तो इसका मतलब ये बहुपद नहीं है। ये बहुपद है क्योंकि इसमें जो ये है t के ऊपर जो घातांक है ये पूर्ण संख्या है। अब अगर मैं थर्ड वाले को देखूं तो देखो यहाँ रूट थ्री एक्स स्क्वायर है, तो जो ये रूट है ना ये सिर्फ थ्री पे एक्स स्क्वायर पे नहीं है और यहाँ टू एक्स है, तो दोनों में घातांक इसकी पूर्ण संख्या है, तो ये भी मेरा बहुपद है, ठीक है। उसके बाद एट, अभी हमने किया था ये अचर बहुपद होते हैं, तो ये भी मेरा बहुपद है, ठीक है। फिर है मेरे पास फाइव, यहाँ पर हमारे पास लिखा है, एक मिनट में इसको थोड़ा सा हटा देती हूँ ताकि आपको नीचे वाले नंबर्स भी दिख जाए, ठीक है। अब है one minus two root x, फिर वही बात यहाँ एक्स पे रूट नहीं है तो एक्स की घातांक तो वन है, वो पूर्ण संख्या है, तो ये मेरा बहुपद है, ठीक है। अब यहाँ लिखा है t minus four upon t, तो देखो ये वाले की तो पूर्ण संख्या है लेकिन इसकी नहीं है, क्योंकि जब ये ऊपर जाएगा तो उसकी माइनस वन हो जाएगी, अब वो पूर्ण संख्या नहीं होती, तो ये बहुपद नहीं है। जीरो ये मेरा बहुपद है, शून्यांक बहुपद। अब यहाँ है y की पावर वन बाय टू, ये तो देख के ही पता चल रहा है कि ये मेरे पास बहुपद नहीं है, क्यों? क्योंकि ये पूर्ण संख्या नहीं है, ठीक है। चलिए नीचे और आपसे कुछ क्या कह रहा है, आओ जाने हमने क्या सीखा, तो सही पे सही और गलत पे गलत निशान लगाना है। कह रहा है x square plus y plus three एक चर वाला बहुपद है, एक चर है इसमें नहीं, दो चर है इसमें, तो ये गलत है।
बहुपद में पदों की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा दो हो सकती है, सिर्फ दो ही संख्या हो सकती है बहुपद में, नहीं दो या दो से ज़्यादा कितनी भी हो सकती है, एक भी हो सकती है। टू बहुपद है हमारा, थ्री बहुपद है, है ना, तो जीरो एक बहुपद है, बिल्कुल है, शून्यांक बहुपद। X plus one upon x एक बहुपद है, नहीं, क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ वन अपॉन एक्स है, तो जब ये ऊपर जाएगा तो एक्स की घात घातांक जो है वो माइनस वन हो जाएगी और ये पूर्ण संख्या नहीं है, ठीक है। तो ये थे आपके पास छोटे से यहाँ पर चार आपको रिवीजन के लिए दिए थे और बाकी के क्वेश्चंस थे। तो हमारी वर्कशीट नंबर सेवन की रिवीजन कंप्लीट हो गई। अब वर्कशीट नंबर एट की रिवीजन हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.